नमस्कार दोस्तों, मैं विष्णु राय, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल Vishnuज्ञान में। आजकल thyroid का प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों में हो रहा है। आज मैं आपको इसके लक्षण के बारे में बताने वाला हूँ, तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं और आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे दिए गए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए, thyroid क्या है इसके बारे में बताता हूँ। thyroid दो प्रकार का होता है, हाइपो और हाइपर thyroid. लेकिन ज़्यादातर लोगों को हाइपोथायराइड होता है। एक बार thyroid हो गया तो समझिए आपको दवा ज़िंदगी भर लेना है। गोली एक बार अगर चालू हो गई तो बंद नहीं होती है। इस बीमारी को हमें सीरियस लेना ज़रूरी है। thyroid ग्लैंड हमारे नेक में यहाँ पे होता है। इसका शेप बटरफ्लाई जैसा होता है। इसका काम होता है टी थ्री और टी फोर हार्मोन बनाना। अगर ये बॉडी में ठीक है तो बॉडी ठीक रहेगा। अब आपको thyroid ke lakshan के बारे में बताता हूँ। अचानक वजन बढ़ना, गले का वॉइस चेंज होना, थकान महसूस होना। अगर आपको ये सब लक्षण है तो आप thyroid check करें, टी थ्री और टी फोर चेक करें। इसका कॉस्ट लगभग ढाई सौ से तीन सौ के बीच में होता है। और टी एच एस भी चेक करें। अब मैं आपको बताता हूँ, अगर आपको thyroid हो गया है तो आपको क्या करना है। इसका कोई परमानेंट इलाज नहीं है। आप गोली, आपको गोली लेनी ही होगी। इसकी दवा कई नाम से आती है। इसका डोज 25 एम जी से लेकर 150 एम जी तक होता है। कौन कौन सा क्या क्या डोज लेना है या कौन सा डोज आपके लिए सूटेबल है, ये आपके डॉक्टर आपको बताएंगे। डॉक्टर की सलाह से ही आप दवा लें। डॉक्टर सही दवा दे रहे हैं या आपका सही डोज चालू है, इसके लिए आपको T H S level check करना होगा। इसमें आपको पता चलेगा कि जो आप दवा ले रहे हैं उस वो आपको बराबर है कि नहीं। इसका वैल्यू टी एच एस का वैल्यू लगभग एक से छः के बीच में होता है। thyroid होने पर क्या-क्या खाना चाहिए या क्या-क्या नहीं खाना चाहिए उसके बारे में बताता हूँ। Sweet potato, broccoli, cabbage, mustard, मूली, पत्तेदार सब्जी को ज़्यादातर नहीं खाना चाहिए। इस बीमारी का कोई इलाज नहीं है तो आपको एक्सरसाइज करना चाहिए, फ्रूट सलाद ज़्यादा से ज़्यादा खाना चाहिए। ये बीमारी ज़्यादातर लेडीज़ में ज़्यादा होती है।
और आपको बताए गए, अगर ऊपर बताए गए सारे लक्षण हैं तो आप thyroid चेक कीजिए और इस बीमारी को सीरियस लीजिए, क्योंकि ये बीमारी का कोई इलाज नहीं है। एक बार गोली चालू हो गई तो आपको गोली लेना पड़ता है, बंद करने पे फिर आपको वही सारी दिक्कत होने लगती है। अगर वीडियो में बताया गया इन्फॉर्मेशन आपको पसंद है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।